हेलो फ्रेंड्स, मैं जानकी निषाद आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि जो पतियों के खिलाफ मुकदमे दर्ज होते हैं, कोई भी पति होता है, अगर वह उसकी पत्नी के साथ कोई विवाद हो जाता है तो वह तुरंत पत्नी क्या करती है, थाने में एफआईआर दर्ज करवा देती है। और वह एफआईआर दोस्तों होती है आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे ए, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, तीन बटा चार DP Act. ये कौन कौन सी धारा है, ये तो सभी लोग जानते हैं कि दहेज उत्पीड़न के संबंधित मामलों में लगती है। लेकिन अब नया कानून आ गया है, नया क्रिमिनल लॉ आ गया है, नया भारतीय न्याय संहिता 2023 आ गई है। अब इसमें इन धाराओं को चेंज कर दिया गया है। तो अब धारा चार सौ अट्ठानवे ए की जगह कोई दूसरी धारा लगेगी, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः की जगह कोई दूसरी धारा लगेगी, लेकिन तीन बटा चार DP act same to same रहेगा, क्योंकि दहेज वाला अभी बदला नहीं गया है। तो हमें आज इस पर फोकस करना है, तीन धाराओं, चार धाराओं के ऊपर। तो वह कौन कौन सी bns की धारा लगेगी इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। पूरी तरह से निश्चिंत रहिए, अगर आप इस मुकदमे से संपर्कित हैं, यानी इस मुकदमे से आपका कोई ताल्लुक है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप पूरा इस मैटर को समझ जाने वाले हैं। तो चलिए लेट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को मेरे लाइक ज़रूर करना। दोस्तों हम बात करेंगे आईपीसी की धारा पहले चार सौ अट्ठानवे ए के बारे में। पति पत्नी के, अगर पत्नी के खिलाफ कोई मानसिक, शारीरिक, आर्थिक उत्पीड़न किया जा रहा हो पति के रिश्तेदारों द्वारा या पति द्वारा, तब यह धारा लगती थी। लेकिन अब नया कानून 1 जुलाई से लागू हो गया है, तो अब इसकी जगह पर bns की धारा लगेगी, धारा पचासी, पचासी bns, बस सीधी बात। अब अगर कहीं पर पचासी दिखा मिल जाएगा bns, तो समझ लीजिए कि वह दहेज, अम, पति, पति के रिश्तेदारों द्वारा क्रूरता की गई होती है और उसकी जगह पर bns पचासी लगा है। इसके लिए क्या दंड का प्रावधान है, इसको भी समझ लेते हैं। इसमें तीन वर्ष की सजा है। कितने वर्ष? तीन वर्ष। सजा को ज्यों का त्यों रखा गया, सजा में कोई चेंजिंग नहीं की गई है। तीन वर्ष का सजा है या जुर्माना है या दोनों से दंडित किया जा सकता है। बात समझ में आई? या तो तीन माह का, तीन वर्ष का सजा, जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। दोस्तों यह अजमानती अपराध है, अजमानती अपराध, यानी इसमें जमानत नहीं होती है, जेल जाना होता है पति को। और बात अगर करें यह कैसा अपराध है, तो यह संज्ञेय अपराध है। कोई भी मजिस्ट्रेट, एनी मजिस्ट्रेट इसकी सुनवाई कर सकता है। बात समझ में आई? कोई भी जज इसकी सुनवाई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें धारा चार सौ अट्ठानवे ए की जगह भारतीय न्याय संहिता धारा पचासी लग चुकी है। पचासी में तीन वर्ष का सजा है, जुर्माना है, या दोनों से दंड किया जाएगा, या आजमानती है, संज्ञेय अपराध है, कोई भी मजिस्ट्रेट इसकी सुनवाई कर सकता है। तो धारा पचासी स्पष्ट हो गया होगा। तो चलिए अगली धारा की तरफ बढ़ेंगे हम। धारा आईपीसी की धारा 323, इसमें साधारण चोट उपहित कारित करने के लिए दंड का प्रावधान किया, यानी कोई स्वेच्छा चोट उपहित कारित करता है, चोट कारित करता है तो उसके लिए यह प्रावधान करती थी। लेकिन अब नए कानून में इसको भी बदल दिया गया है। अब इसकी जगह धारा 115 सब सेक्शन 2 BNS लगेगा। बात समझ में आई? अगर कहीं भी आपको 115 2 BNS लिखा रहेगा तो समझ लीजिए कि वह साधारण चोट को बताती है, यानी कोई व्यक्ति एक थप्पड़, एक लाठी डंडा किसी से मार दिया हो तो वहाँ 323 की जगह अब 115 टू BNS लगेगा। दोस्तों इसमें पहले क्या था, एक साल की सज़ा, एक साल की सज़ा थी और जुर्माना था, ठीक है, या दोनों हो सकता था। लेकिन अब नए कानून में चेंजेस हो गए हैं। नए कानून में अगर सज़ा की बात करें, हम सज़ा की बात करें तो नए कानून में सज़ा तो एक साल की है, लेकिन अगर जुर्माना की बात करें तो जुर्माना दस हज़ार, यानी कि इसको सीधा सीधा दस गुना बढ़ा दिया गया। अब जुर्माना इसमें कितना होगा, दस हज़ार रुपये तक जुर्माना होगा। अगर आप कन्फेस करना चाहेंगे तो दस हज़ार जुर्माना देने का प्रावधान इस कानून के अंतर्गत किया गया है। यह दोस्तों असंज्ञेय अपराध होता है, असंज्ञेय अपराध, और कोई भी मजिस्ट्रेट इसकी सुनवाई कर सकता है। जब असंज्ञेय है तो कोई भी मजिस्ट्रेट इसको देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यह जमानती धारा है, सिंपल सी बात है, जब इतना असंज्ञेय तो जमानती धारा होगा। तो दोनों धाराएं आपको स्पष्ट हो गई होंगी। अब चलिए बात करेंगे हम अगले सेक्शन के बारे में। तो हमारा अगला सेक्शन है धारा 504। यह भी फोकट में मिल जाता है इन सभी धाराओं के साथ, बहुत ही आसान धारा है और असंज्ञेय मामलों में इसकी भी गिनती की जाती है, एनसीआर वगैरह दर्ज होते थे। दोस्तों अगर इसकी बात करें हम तो यह धारा तीन सौ बावन BNS में रखा गया है। तीन सौ बावन BNS अगर कहीं मिलेगा तो आज से समझ लीजिएगा कि वह गाली गलौज को दंड देने का प्रावधान करता है। यानी कोई व्यक्ति गाली गलौज किसी व्यक्ति के साथ करता है, गाली देता है, तो उसके लिए तीन सौ बावन BNS लगेगा। पहले पाँच सौ चार होता था, अब तीन सौ बावन BNS हो गया है। बात समझ में आई? इसके लिए भी यह भी असंज्ञेय अपराध है, इसकी सुनवाई कोई मजिस्ट्रेट कर सकता है। सज़ा की बात करें तो दो साल की सज़ा है। कितने साल की? इसमें दो साल की सज़ा है। या तो जुर्माना हो सकता है या दोनों हो सकता है।
स्पष्ट हुआ, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं, इसको सेम टू सेम रखा गया है। चलिए आगे अगले धारा की तरफ हम बढ़ेंगे। अब अगली धारा की अगर बात करेंगे हम तो आईपीसी की धारा 506। अब इसमें दो सब क्लास पढ़ रहे होंगे तो उसके मैं बताऊंगा कौन कौन से सब क्लास होंगे। ये दोस्तों बात करता है धमकी देना, किसी व्यक्ति को अगर आप मारने पीटने की धमकी दें, कहीं जाने की धमकी दें, जान से मारने की धमकी देते हैं तो धारा 506 लगती थी हमको पुराने कानून आईपीसी के तहत। लेकिन अब नया कानून आ गया है, इसमें 351 का सब क्लास 2 bns यह बताता है कि किसी व्यक्ति को आप धमकी देते हैं, साधारण धमकी आपराधिक अभित्रास की बात करता है, साधारण अगर धमकी देते हैं किसी व्यक्ति को तो उसके लिए दंड का प्रावधान आई bns की धारा 351 2 मिलेगा। यानी अब यहाँ 506 रहता था, अब उसको हम 351 2 पढ़ेंगे, जो नए कानून में एफ आई आर दर्ज होंगे, चाहे परिवार से संबंधित कोई मामला होगा, उसके लिए यह बात करता है। अब इसकी अगर सज़ा की बात की जाए तो इसमें भी 2 साल तक की सज़ा का प्रावधान है। कितने साल? 2 साल तक की सज़ा का प्रावधान है। किसमें? 351 का सबसेक्शन 2 में। और यह असंज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है, जो कि एक कोई मजिस्ट्रेट इसकी सुनवाई कर सकता है, जमानती धारा है। अब इसके बाद बात करेंगे हम इसके bns के बारे में। तो bns की धारा 351 का सब क्लास 3, ये देखिए सब क्लास 2 था, 351 का सब क्लास 2 था, अब यह 351 का सब क्लास 3। तो जहाँ पर 351 सब क्लास 3 लगेगा, ये मान के चलिए कि 7 साल तक के ऊपर इसमें सज़ा का प्रावधान किया गया है, 7 साल तक सज़ा का प्रावधान किया गया है कि अगर कोई व्यक्ति किसी को जान से मारने की धमकी देता हो तो उसके लिए यह धारा लगेगी और इसमें 1 साल तक की सज़ा का प्रावधान, 1 साल सज़ा का प्रावधान है, ठीक है, 1 साल का सज़ा का प्रावधान है, जुर्माना भी हो सकता है या दोनों हो सकता है। इसकी सुनवाई किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा की जा सकती है, सॉरी इसमें 7 साल तक की सज़ा का प्रावधान है। जो 351 2 bns है इसमें 2 साल तक की सज़ा का प्रावधान है और 351 3 bns है तो 7 तो साल तक की सज़ा का प्रावधान है, या तो जुर्माना या तो दोनों से दंडित किया जाएगा। धारा 351 3 कहता है कि किसी व्यक्ति को जान से मारने की धमकी देते हो, गंभीर धमकी देते हो, तब यह धारा लागू होगी। बात समझ में आई? चलिए फटाफट अगर आपको वीडियो, अब हम बात करेंगे दहेज उत्पीड़न के संबंधित मामलों के, जो कि दहेज निषेध अधिनियम के तहत आता है। ये इसको बारे में तीन सौ तीन बटा चार DP Act यहाँ पर लगता है, इसको समझ लेते हैं कि यह क्या कहता है। तो दोस्तों 3 DP Act ठीक है, तीन डीपी एक्ट कहता है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम होता है, दहेज लेना या देना दोनों अपराध की श्रेणी में रखे गए हैं। अगर कहीं तीन मिलता तो समझ लीजिए या तो कोई दहेज लिया होता या कोई दहेज दिया होता, तो उसके लिए धारा तीन लगेगी डीपी एक्ट की। यह भी बहुत ही सिंपल नेचर का है और इसमें अगर बात करें तो पाँच साल तक की सज़ा का प्रावधान है, पाँच साल तक की सज़ा का प्रावधान है, जमानती श्रेणी का अपराध है, कोई भी मजिस्ट्रेट इसका ट्रायल कर सकता है। तो बात को समझ में आया? तीन डीपी एक्ट जहाँ पर मिलेगा समझ लीजिए वह दहेज लेना व देना दोनों तरह के अपराध को बताता है और पाँच साल तक की सजा का बात करता है। अब चार डीपी एक्ट, जहाँ पर चार डीपी एक्ट मिलेगा वह बताता है कि पति के द्वारा या पति के रिश्तेदारों द्वारा पत्नी से किसी दहेज की मांग की गई हो तब यह लगता है और उसके सजा की बात करता है, जिसमें छः माह से छः माह दो साल तक की सजा है। बात समझ आई? फोर डीपी एक्ट में छः माह से लेकर दो साल तक सजा का प्रावधान है और तीन डीपी एक्ट में पाँच साल तक सजा का प्रावधान है। सब कोई मजिस्ट्रेट इसका ट्राई कर सकता है। यह जमानती अपराध होते हैं, इसमें जमानत मिलना संभव है। तो आज की वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कि चार सौ अट्ठानवे ए, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, तीन हज़ार डी पी एक्ट के बारे में मैंने पूरा डिटेल इसमें बताया है कि चार सौ अट्ठानवे ए की जगह अब पचासी धारा लगेगी, तीन सौ तेईस की जगह अब एक सौ पंद्रह टू लगेगा, पाँच सौ चार की जगह तीन सौ बावन लगेगा और पाँच सौ छः की जगह तीन सौ इक्यावन टू इक्यावन थ्री। जैसी सिचुएशन होगी उस तरह लगेंगे। बाकी आप तो इसको जानते ही, दहेज लेना या देना अपराध है। तो आज की दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख लें तो प्लीज़ चैनल को मेरे subscribe करिए। चलिए मिलेंगे किसी अन्य वीडियो।